नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel DINESH TYC पर। और आज हम बात करेंगे लावा के एक न्यू स्मार्टफोन के बारे में जो कि हाल ही में इंडिया में लॉन्च हुआ है, जिसका नाम है LAVA BLAZE। तो चलिए हम इसके फीचर्स पर एक नज़र डालते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर दें ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लावा का जो ये न्यू स्मार्टफोन है तो काफ़ी अच्छे फीचर्स के साथ आता है। इसमें आपको थ्री जी बी रैम साथ ही sixty four G B storage के साथ आपको मिलता है। अब बात करें हम इसकी जो एक्सपेंडेबल मेमोरी है तो आप इसको two hundred and fifty six G B तक जो है आप इसको बढ़ा सकते हैं। ये काफ़ी मतलब इन्हेंस कर सकते हैं। अब हम इसमें बात करें कि आपको इसमें इन द बॉक्स क्या-क्या मिलेगा, तो आपको इसमें handset, charger, USB type C cable और back cover, SIM ejector pin, इतना जो है आपको इसमें आपको जो है बॉक्स के साथ ये चीज़ें आपको मिलेंगी। अब बात कर लेते हैं हम इसकी डिस्प्ले के बारे में। तो अगर हम इसकी डिस्प्ले की बात करें तो आपको इसमें 6.5 इंच की एच डी प्लस डिस्प्ले है, जो कि काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले है इस प्राइस रेंज में और आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस देने वाली है। अब बात करें हम इसके कैमरे की, तो इसमें आपको 13 मेगापिक्सल का ट्रिपल ए आई कैमरा जो है आपको इसमें देखने को मिलता है। साथ ही आपको 8 मेगापिक्सल का जो है फ्रंट कैमरा आपको देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी सेल्फी प्रोवाइड करता है। अब बात करें हम इसकी बैटरी की, तो इसमें आपको पाँच हज़ार एम एच की एक बड़ी बैटरी मिलेगी देखने को, जो कि काफ़ी अच्छी रहेगी। साथ ही आपको डेली यूज़ में जो है काफ़ी बढ़िया इसका जो एक्सपीरियंस आपको मिलने वाला है। अब बात करें हम इसके प्रोसेसर की, तो आपको इसमें MediaTek Helio A twenty two processor है, जो कि काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है इस प्राइस रेंज में, जो कि आपको डेली लाइफ रूटीन में काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस देने को देगा। ठीक है, अब बात करें हम इसकी एंड्रॉयड की, तो इसमें आपको एंड्रॉयड 12 का एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छा एक इसका प्लस पॉइंट हो सकता है। अब बात करें हम इसकी प्राइस की, तो ये आपको आठ हज़ार छः सौ रुपये में पड़ता है, जो कि काफ़ी अच्छी प्राइस है और आप इसे चाहें तो बाय कर सकते हैं। और आपके हिसाब से इस स्मार्टफोन में और क्या होना चाहिए था आप कमेंट में ज़रूर बताएं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।